खरमास में करे तीन उपाय, ये दो ग्रह खोलेंगे उन्नति के द्वार, सूर्य के समान चमकेगा भाग्य। सूर्य का गोचर धनु में 16 दिसंबर को होगा। उस दिन से खरमास शुरू हो जाएगा। खरमास के समय आप दो ग्रहों सूर्य और देव बृहस्पति की पूजा करते हैं तो आपको अनेक लाभ होंगे। ज्योतिष आचार्य डॉक्टर मृत्युंजय तिवारी से जानते हैं खरमास के ज्योतिष उपायों के बारे में। एक साल में दो बार खरमास लगता है। पहला खरमास मार्च से अप्रैल के बीच और दूसरा खरमास दिसंबर से जनवरी के बीच लगता है। सूर्य देव जब गुरु ग्रह की राशि में धनु और मीन में प्रवेश करते हैं तो उस समय से खरमास लगता है। इस बार दिसंबर में खरमास का प्रारंभ सूर्य के धनु राशि में गोचर करने से होगा। सूर्य का गोचर धनु में 16 दिसंबर को होगा। उस दिन से खरमास शुरू हो जाएगा। खरमास में आप दो ग्रहों सूर्य और देव गुरु बृहस्पति की पूजा करते हैं तो आपको अनेक लाभ होंगे। खरमास में कौन से तीन उपाय करें जिससे भाग्य सूर्य के समान चमकेगा, कार्यों में सफलता प्राप्त होगी। कौन से दो ग्रह आपके लिए अच्छे दिन ला सकते हैं? खरमास 2023 कब से कब तक है? खरमास का प्रारंभ 16 दिसंबर शनिवार शाम चार बजकर नौ मिनट से खरमास का समापन 15January 2024 सोमवार makarsankranti के दिन। जानते हैं उपायों के बारे में। पहला उपाय, सूर्य देव की आराधना, मंत्र जाप और दान। जिस दिन से खरमास का प्रारंभ हो रहा है उस दिन से ही आप सूर्य देव की पूजा प्रारंभ कर दें। प्रतिदिन स्नान के बाद सूर्य देव को जल, लाल फूल और लाल चंदन से अर्घ दें। सूर्य के एकाक्षरी बीज मंत्र ओम घृणि सूर्याय नमः का जाप करें। सूर्य मंत्र का जाप लाल चंदन की माला से करें। यह उपाय आप पूरे खरमास करें, इससे आपकी कुंडली में सूर्य की स्थिति मजबूत होगी। सूर्य के प्रबल होने से आपका भाग्य मजबूत होगा, करियर में सफलता प्राप्त होगी, राजनीति के क्षेत्र में बड़ा पद प्राप्त हो सकता है। सूर्य को मजबूत करने के लिए आप रविवार का व्रत रखें और दान दें। यह दान आप हर दिन या फिर रविवार को कर सकते हैं। रविवार को गेहूं, गुड़, लाल या नारंगी कपड़ा, तांबा या तांबे के बर्तन आदि का दान कर सकते हैं। सूर्य चालीसा और आदित्य हृदय स्रोत का पाठ भी कल्याणकारी होगा। दूसरा उपाय, देवगुरु बृहस्पति की पूजा। खरमास के समय में आपको देवगुरु बृहस्पति की पूजा करनी चाहिए। कुंडली में गुरु ग्रह के मजबूत होने से धन और विद्या दोनों ही प्राप्त होते हैं, करियर में उन्नति होती है। यदि आपकी कुंडली में गुरु कमजोर है तो शिक्षा में असफलता और धन की कमी होती है।
काम से यश प्राप्त नहीं होता है। खरमास में आप गुरुवार का व्रत रखें और प्रत्येक दिन देव बृहस्पति की पूजा करें। बृहस्पति चालीसा का पाठ करें। आप भगवान विष्णु की भी पूजा कर सकते हैं, उनकी कृपा से गुरु ग्रह मजबूत होता है। खरमास में आप प्रत्येक दिन या फिर हर गुरुवार को केसर, हल्दी, पीले कपड़े, केला, गुड़, चने की दाल आदि का दान करें। यह दान किसी गरीब ब्राह्मण को ही करना चाहिए, क्योंकि शास्त्रों में ब्राह्मण को गुरु के समान बताया गया है। खरमास में आप अपने गुरुजनों का आशीर्वाद लें, इससे भी आपका गुरु ग्रह मजबूत होगा। आप चाहे तो गुरु ग्रह की मंत्र ओम बृह बृहस्पति नमः का जाप हल्दी की माला से करें, इसका चमत्कारी लाभ आपको देखने को मिलेगा। तीसरा उपाय, हर दिन तुलसी के पास जलाएं घी का दीपक। खरमास के समय में तुलसी की पूजा करनी चाहिए, क्योंकि तुलसी भगवान विष्णु को प्रिय है। तुलसी की पूजा करने से माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है, जिसे धन संपत्ति में वृद्धि होती है, दरिद्रता दूर होती है। खरमास में आप प्रत्येक दिन तुलसी की पूजा करें और संध्या में तुलसी के नीचे घी का दीपक जलाएं। इस उपाय को करने से परिवार में सुख और समृद्धि की बढ़ोतरी होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।